हेलो फ्रेंड्स, सभी का स्वागत है एक और clash of clans के इंटरेस्टिंग एपिसोड में। तो आफ्टर अ लॉन्ग टाइम अपना ये वाला एपिसोड आ रहा है road to max town hall 15 का। एंड या I know ये एपिसोड बनाना थोड़ा मुश्किल होता है because यार हम ऑलमोस्ट मैक्स आउट प्लेयर्स है एंड कुछ इतना बचता नहीं है कि हम डेली अपग्रेड करके वीडियो डाल सके यार। तो ठीक है, फीलिंग समझ सकते हो, बट ठीक है आज अपन बहुत कुछ करने वाले हैं। अगर मेरे रॉयल चैंपियन का <clears throat> लेवल देखोगे तो 37 है, उसको कर देंगे मैक्स आउट, बिल्कुल आग लगा देंगे, कतई रॉयल चैंपियन के अंदर से आग निकलेगी, ठीक है।
आग लगा दी, आग लगा दी, आग लगा दी, आग।
तो where is royal champion? Hello RC, where are you? चलो ये रहा आरसी। तो सबसे पहले अपन को इसको अपग्रेड करने के लिए देना पड़ेगा 2,80,800 का धन। वैसे मैं बुक ऑफ हीरो यहां से ले सकता हूं बट मैं वहां से लूंगा नहीं, ठीक है। चलो सबसे पहले ये इतना सारा जो धन है ना ये हम दे देते हैं। And 69, okay, 6 day and 9 hours था वो, 6 डे 8 our हो गया। चलिए अब शॉप में चलते, जेम्स में चलते, 500 जेम को बर्बाद नहीं इन्वेस्ट कर देते, ठीक है। हाँ, it's called a right word, invest, ठीक है। हाय आरसी, how are you? भाई मैं तुम्हें सोते हुए नहीं देख सकता आरसी, ऐसे ना सोया करो, उठ जाओ। चलो भाई रॉयल चैंपियन उठ के खड़ी हो गई। Finally royal champion upgraded to level 38। चलो अब नेक्स्ट लेवल अपग्रेड करेंगे, वो हैमर ऑफ हीरो से करने वाले हैं। In count of 3 2 1 boom. सो भाई अब 39 हो गई। मैंने तो मैक्स बोला था भाई, ये तो 39 ही हुई। अब आप बोलोगे कि आप यहाँ से ये बुक ऑफ हीरो लोगे, ना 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 ना, ये बाद में करेंगे ये सारा काम। अपन जाने वाले शॉप में, मेडल्स में, एंड यहाँ पर हैमर ऑफ हीरो बाय करेंगे। Done, hammer of heroes man, and done guys. Finally it's time to max out over royal champion. It feels great and interesting and mind blowing. Finally हमारा थर्ड हीरो मैक्स होने जा रहा है। I am excited, are you? Comment करना जरूर से, ठीक है। चलो भाई फाइनली घड़ी आ गई है जब हमारी रॉयल चैंपियन लेवल 40 मैक्स आउट हो जाएगी। In count of 5 4 3 2 1, boom, done guys, we max out our royal champion.
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
Finally अपने मेन अकाउंट में अपन ने रॉयल चैंपियन को यहां पर कर दिया है मैक्स्ड आउट। एंड मैं उसका इंतजार काफी टाइम से कर रहा था। अब हमारे पास सिट बैक रिलैक्स होने का मूड आ गया है because royal champion queen and grand warden को हम ऑलरेडी मैक्स आउट कर चुके हैं। एंड अभी मेरे पास अगर मेडल देखोगे तो काफी ज्यादा मेडल ऑलरेडी पड़े, तो मैं एक हैमर ऑफ हीरो ले लूंगा, एक बुक ऑफ हीरो अपन को यहां से मिल जाने वाली है, तो 2 लेवल और किंग अप हो गया, फिर 3 लेवल का और अपन फिगर आउट कर लेंगे, फिर अगले हफ्ते ट्रेडर से एक बुक ऑफ हीरो बाय कर लेंगे, फिर एक हैमर ऑफ हीरो ले लेंगे, तो ऐसे करके अपना सही तोड़ बक्का सही बैठ जाएगा और अपना बेस कतई मैक्स हो जाएगा, ठीक है। एंड अभी ये तो था अपग्रेडिंग वाला सीन एंड अगर शॉप के अंदर में आएंगे तो भाई यहाँ पर आप देख सकते हो गॉब्लिन केव करके एक सीनरी आई है, ये मैं आपको बताने वाला हूँ इसी वीडियो में, ठीक है, पूरा दिखा दूंगा इसका गेम प्ले, ठीक है। चलो पर पहले मैं क्या करने वाला हूँ, उससे पहले अपन अपग्रेड करने वाले हैं अपनी वॉल्स को, because बहुत ज्यादा वॉल्स अपग्रेड करना बाकी है यार। यहाँ से इलिक्सर दे देते, यहाँ और इलिक्सर दे देते, यहाँ एक और बार इलिक्सर दे देते। एंड बिल्डर फ्री होने में एक दिन है, one day to go, only one day, one day, two day, two day. And भाई कोई बात नहीं यार, रून ऑफ गोल्ड यूज कर लेंगे भाई, कोई दिक्कत नहीं है। अभी तुम्हारे भाई को वॉल अपग्रेड करने दो, अभी तुम्हारा भाई वॉल अपग्रेड कर देगा, ठीक है। अभी केवल 48 वॉल्स बची है, तो ज्यादा वॉल्स भी नहीं बची हुई है। So we are going good to go. And यही सब कुछ था टाउन हॉल 15 के रोड टू मैक्स एपिसोड में, because अगर मैं बात करूं लैब की, बॉलर अपग्रेड खत्म होने वाला है 7 डे के बाद। एंड अगर मैं बात करूं पेट हाउस की, तो यहां पर मैक्स होने वाला है एक 3 डेज के बाद। तो इन दोनों को बिजी करेगी नेक्स्ट वाले रोड टू मैक्स के एपिसोड में, तो वो भी इंटरेस्टिंग होगा। तो चलो भाई अब अपने शॉप के अंदर में जो ये न्यू गॉब्लिन केव सीनरी आई है, आपको मैं इसके ऊपर लेकर चलता हूं एंड आपको दिखा देते हैं गॉब्लिन केव सीनरी कैसी है। एंड इसका पूरा रिव्यू भी कर दूंगा मैं कि आपको लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए, नाइन हंड्रेड रुपीज वर्थ it है या नहीं है, तो वो सब पूरी वीडियो में बने रहो। चलो चलते सीनरी के ऊपर इन 3 2 1। तो गाइज वो सीनरी वाले बंडल के अंदर में अपन को देखने को मिलने वाली है ये वाली सीनरी। एंड भाई ये वाला इसका लोगो तो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, आप बता दो आपको कैसा लगा। एंड इस सीनरी के साथ साथ आपको एक और चीज देखने को मिलने वाली है जो कि ये है, ये स्टेचू आपको देखने को मिलने वाला है, जिसमें दो तो पता नहीं किसके, अ, दांत है, हाथी के दांत है, बारहसिंगा के दांत है, जिसके भी दांत है आप कमेंट करके मेरे को बता देना किसके दांत है। और कुछ ऐसे अंडरग्राउंड में सीढ़ियां जा रही है, उसमें से कुछ लावा टाइप की रोशनी आ रही है। तो ये अपन को इस वाले पूरे के पूरे बंडल में देखने को मिलने वाला है। चलिए अब मैं इसके अलावा आपको इसके मेनली जो गेम प्ले है ना वो दिखा देता हूँ। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर आप बाय करोगे तो ये कुछ इस तरीके देखने को मिलने वाली है। इस तरफ अगर आप देखोगे तो पूरा का पूरा मतलब काफी थ्री डी लुक दिया गया है एंड एनिमेशन वाइज मेरे को काफी सही लग रहा है। यहाँ पर जो बिल्डर बेस में जाने का गुब्बारा है वो भी काफी अमेजिंग लग रहा है। एंड उसके अलावा यहाँ पर एवरीथिंग डिटेल देख सकते हो, हवा में उड़ रही है। अगर आगे बात करें तो भाई यहाँ पर देख सकते हो डांसिंग गॉब्लिन आपको देखेंगे जो पपरा परा पपरा परा ऐसा कुछ डांस कर रहे हैं, ठीक है। एंड अगर आप यहाँ देखोगे तो यहाँ भी आपको दांत वगैरह मिलेंगे। एंड यहाँ पर एक केव है या क्या है I don't know, आप जज करके बता देना। और भाई ये लुकिंग वाइज मेरे को तो इंटरेस्टिंग ही लग रहा है। आप लोगों का यहाँ पर जो ये बना रखा है ना पूरा हॉरर टाइप का लुक है। इधर इस इधर देखोगे ना तो यहाँ पर गोल्ड गिरेगा, ये जो, जो भी है मतलब ये क्या कहते हैं स्केलेटन का लकड़ी वुडन मुंह लग रहा है, उसमें से गोल्ड गिर के नीचे जमा हो रहा है। ये देखो ये गोल्ड गिरा। तो ये छोटे छोटे एनिमेशन अगर आप नोटिस करोगे यहाँ देख सकते हो गॉब्लिन खान में काम कर रहा है, वहां से सोना निकाल रहा है, कुल मिला के अंदर जाएगा सोना निकालेगा, तो ये भी बढ़िया है। और मशाले जली हुई है चारों तरफ, यहाँ भी गोल्ड है। एंड यहाँ पर वही वाला जो है, ये देख सकते हो, इसमें से गॉब्लिन आया, वो कूद करके गया एंड मतलब इंटरेस्टिंग है। अब यहाँ से वो बाहर निकला तो अगर छोटी छोटी एनिमेशन अगर इसके अंदर देखोगे तो अंदर भी एक गॉब्लिन घूम रहा है, तो बिल्कुल छोटा छोटा बारीकी से अगर ये सीनरी देखोगे ना तो आपको पसंद डेफिनेटली आने वाला है। कुल मिला के गॉब्लिन का घर है ये, चारों तरफ सोना पड़ा हुआ है भाई, इतना सोना मुझे मिल जाए मैं तो करोड़पति बन जाऊंगा भैया, चाहिए हमें ये सोना। एंड इस तरफ बात करें तो भाई यहाँ पर देख सकते हो गॉब्लिन के शिप वगैरह है जो वो लूट करके लाए हैं और सोना ही सोना कर दिया भाई। बस इतना ही अमीर होना है यार, इतना ही अमीर होना और कुछ नहीं चाहिए जिंदगी में। और ये देखो यहाँ पर एक गॉब्लिन साला टावर पे सोया पड़ा है, इधर देखो एक गॉब्लिन मजे कर रहा है भाई, लूट रहा है भाई, ठीक है यार सोने में मजे कर रहा है। ये यहाँ पर कुछ जंपिंग है, हाँ, और वो भी सीधा किंग है, यहाँ पर किंग के स्वॉर्ड पे कूदेगा क्या गॉब्लिन, I don't know, आप जज कर लो। एंड ये पूरा का पूरा सीनरी है जो आप बाय कर सकते हो जस्ट फॉर रुपीज 899। एंड बाकी इसको मैं रेट कर देता हूँ गाइस सीनरी का, इसको मैं रेट करूंगा 7.5 आउट ऑफ 10, 10 में से 7.5 दूंगा बिकॉज इससे अच्छी सीनरीज भी अपने गेम के अंदर में आई है। मेरे को ये भी बढ़िया लगी बिकॉज इसमें एक छोटी छोटी जो चीजें हैं ना उन पे काफी ज्यादा वर्क किया गया and I like it. So thumbs up for that scenery. आप बाय करने वाले हो या नहीं करने वाले हो कमेंट करके बताना। वैसे अगर आपके पास पैसे नहीं है तो मत ही लेना, मैं भी नहीं लेने वाला क्योंकि नाइन हंड्रेड रुपीज केवल सीनरी पे इन्वेस्ट करना it's not worth it. Okay so अगर पैसे है ज्यादा ही है तो आप ले सकते हो, बाकी अगर स्टूडेंट हो तो मेरा सजेशन तो ये रहने वाला भाई मत लेना, इतना पैसा गेम पे इन्वेस्ट करोगे और सबकी सिचुएशन अलग होती है, किसी के पास होता है तो वो डेफिनेटली वो पूछेगा ही नहीं यार लेने से पहले। बट अगर आप कुछ सेविंग करके ले रहे हो, अपनी पॉकेट मनी सेव करके ले रहे हो, तो मेरा यही डिसीजन रहता है मत लेना भाई, खाओ पियो और मजे करो, इतना गेम पे पैसा मत लगाओ क्योंकि गेम आप वैसे भी प्रोग्रेस कर लोगे clash of clans, तो कोई बड़ी बात नहीं है, बिना पैसे के भी आप अपग्रेड कर लोगे, थोड़ा टाइम लगेगा और सीनरी में तो कुछ चेंज होता ही नहीं है पैसे लगाने के बाद भी। तो या यही मेरा ओपिनियन है, बाकी आपकी मर्जी लेना ना लेना। Thank you for watching, like share and subscribe कर देना। मिलते हैं अगले एपिसोड में। Clash on, nice day, clash, I love you all.